नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। नीरज शेखर ने समाजवादी पार्टी से इस्तीफा दे दिया है, यह बड़ी खबर आ रही है और नीरज शेखर अब भारतीय जनता पार्टी में शामिल होंगे। आपको बताते चलें कि 2014 में लोकसभा चुनाव हारने के बाद समाजवादी पार्टी ने नीरज शेखर को राज्यसभा का सदस्य भी बनाया था। नीरज शेखर ने राज्यसभा सदस्य भी इस्तीफा दे दिया, अब वो जल्द ही भाजपा पार्टी में शामिल होंगे। आपको बताते चले कि पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर के बेटे हैं नीरज शेखर और वो दो बार लोकसभा के सदस्य भी रह चुके हैं। उनके जाने से सपा को बड़ा झटका लगा है। नीरज शेखर समाजवादी पार्टी के नेता रामगोपाल यादव के बहुत ही करीबी माने जाते थे। अब जल्द ही वो भाजपा में शामिल होंगे। नीरज शेखर का उत्तर प्रदेश में अच्छा जनाधार था। उनके पिता चंद्रशेखर प्रधानमंत्री थे, जिसके कारण उनका अपने क्षेत्र में बड़ा प्रभाव था। अब उनके जाने से समाजवादी पार्टी को बड़ा नुकसान हुआ है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए बहुत।